हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? आशा करता हूँ कि आप अच्छे होंगे। स्वागत है आपका मेरे YouTube channel basic maths on tips में। और इस वीडियो में मैं करने वाला हूँ cube root से रिलेटेड एक रेडिकल प्रॉब्लम। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए यहाँ हमें सिंप्लीफाई करना है, ब्रैकेट में हमें दिया है two multiply cube root eight, फिर डिवाइड बाय, फिर ब्रैकेट में दिया है cube root two multiply cube root thirty two. तो यहाँ पर देखिए हम इसको किस तरह से सॉल्व करेंगे। जैसे कि यहाँ पर ये टू लिखा हुआ है, तो यहाँ पर टू को मैं इस तरह से भी लिख सकता हूँ। देखिए जैसे टू है तो टू अगर cube root एट पूछे तो इसका आंसर क्या होगा, तो cube root एट का जो आंसर होगा वो होगा टू। तो मैं टू को cube root एट भी लिख सकता हूँ। तो यहाँ पर मैं इसको लिख लूंगा कि cube root एट इस तरीके से, और यहाँ पर मुझे cube root eight already given है, divide by cube root two multiply cube root thirty two. अब इसको हम डिवाइड की फॉर्म में डाल लेते हैं, यानी कि इस तरीके से कि cube root eight multiply cube root eight upon में cube root two multiply cube root thirty two. अब इसके बाद देखिए एक रूल होता है कि अगर cube root ए हो मल्टीप्लाई cube root बी हो तो हम इसको इस तरह से भी लिख सकते हैं, ए मल्टीप्लाई बी इसका cube root. ठीक है, तो इसी का यूज मैं करूंगा। फिलहाल यहाँ पर बी मैंने अलग लिया है, यहाँ तो दोनों ही ए और बी दोनों ही सेम है, तो यहाँ पर इसमें भी मैं यूज कर लूंगा इसको और इसमें भी। तो मैं इसको इस तरह से लिख सकता हूँ कि cube root eight multiply eight, और फिर नीचे मैं इसके लिखूंगा cube root two multiply thirty two. तो इस तरीके से मैं ये कह सकता हूँ कि यहाँ पर बन जाएगा cube root सिक्सटी फोर और नीचे बन जाएगा थर्टी टू टू जाए, ये भी सिक्सटी फोर होता है, तो cube root सिक्सटी फोर। तो देखिए अगर cube root ए हो अपॉन में cube root बी हो इस तरह से, तो हम इसको इस तरह से भी लिख सकते हैं, इसका होल ले लेंगे ए अपॉन बी यहाँ पर। ठीक है, इस तरीके से मैं इसको लिख सकता हूँ। तो ये यहाँ इस फॉर्म में है, मैं इसको इस फॉर्म में डाल दूंगा। तो मैं इसको यहाँ इस तरह से लिखूंगा cube root यहाँ सिक्सटी फोर अपॉन में सिक्सटी फोर। तो अगर हम यहाँ देखें तो ये जो है सिक्सटी फोर वन जा सिक्सटी फोर, ये वन जा पे कट जाता है, तो मैं इसको ये कह सकता हूँ कि cube root वन, और जो cube root वन का आंसर जो होगा वो क्या रहेगा, वो रहेगा वन, क्योंकि one into one into one जो है वो वन ही बनाएगा, तो इसलिए cube root वन का आंसर वन रहेगा। तो मैं आशा करता हूँ कि आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और नए क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।